हलो फ्रेंड्स वल्कम तो मैं चैनल जीओ जीओ जीओन आप सभी का मेरे चैनल जीओ जीओन पर हार दिक स्वागत है पूर्शो के मद्ध यानि की बीच पीट पर चिपकली के गिरने का क्या मतलब होता है जी हाँ आज का वीडियो बहुत ही खास है अगर अभी तक आपने मेर चैनल सब्सक्राइब क्या हो तो इससे अभी सब्सक्राइब कर लेए और वीडियो को लाएक हर शेयर करना ना फूले दोस्तों पूराडिक शास्त्रों एवं धारमिक क्रन्थों में कई ऐसे संकेतों के बारे में बताया गया है जिसके द्वारा हम अपने भविश में होने वाली शुब और शुब घटनाओं के बारे में पहले से ही जान सकते हैं परशुपक्षी और कई जीवजन्तु अपने कुछ क्रिया कलापों द्वारा भविश में होने वाली शुब और शुब से हमें संकीत द्वारा आउगत कराती रहती है दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को पूर्षों के पीठ के मद्ध भाग यानि की पीठ के बीचों बीच छिपकिली के गिरने का मतलब बताऊंगी तो आए जानते हैं कि यदि किसी पूरुष के पीठ के बीचों ब दिभाग यानि की बीचों बीच किरती है तो यह शुब नहीं माना जाता ऐसा माना जाता है कि आपको निकट भविश में किसी प्रकार की जगड़ा या जंजट की स्थती का सामना करना पड़ सकता है साथी साथ आपके घर परिवार में कला की स्थती बन सकती है दोस्तों च किसी करीबी के साथ मन मुटाओ के स्थिती भी बनने वाली है कुल मिलाके चिपकली का पीठ के मद्ध भाग पर गिरना शुब नहीं माला जाता है। दोस्तों आई जानते हैं कि चिपकली के गिरने के अशुब प्रभाव से वचने के लिए आप किन उपायों को कर सकते हैं। दोस्तों यदि कभी भी चिपकली आपके किसी भी अंग पर गिरती है तो सरप्रतम आप फस्त्रों को अवश्य बदलें। इसके बाद आप रिश्णान कर लें और हो सके तो आप भगवान शीव का दर्शन अवश्य करें। हो सके तो आप अपने इस्ट देव का ध्यान करते हुए रक्षा मंत्रों का जाब भी कर सकते हैं। इसके अत्रिक्त आप नमक से खुद को 5, 7 या 11 बार वार करके नमक को बाहर फेक सकते हैं। दोस्तों आप उचित दान दक्षणा भी कर सकते हैं। दोस्तों आई जानते हैं विज्ञान के अनुसार मनुष्य के अंगों पर छिपकली के गिरने का क्या मतलब होता है। गिरती है तो अपने सरीर से चिपचिपा परदार छोड़ती है। जो कि मनुष्य के आँख नाक और मुँ में जाने पर वेक्ति को किसी प्रकार का नुकसान पहुचा सकती है। हो सके तो चिपकली से दूर रहने का प्रयास अवश्य करना चाहिए। कारण कुछ भी हो। सभी की अपनी अलग-अलग मानताएं मानी गई है। विज्ञान की माने तो मनुष्य के अंगों पर छिपकली का गिरना एक आम प्रक्रिया के अंतरगत माना गया है। परंतिदी शास्त्रों की माने तो चिपकली के क्रिया कलाप कई गूर रह से चिपाए हुए हैं जो मनुष्य को भविश्य में होने वाली शुब और शुब घटनाओं से अवगत कराते रहते हैं। दोस्तों आशा करते हूँ कि आज की दीगई जानकारियां आपको बहुत अच्छी लगी होंगी। अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो क्रपया मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।